हलो दोस्तों, क्रेडोज I.S. में आप सभी का स्वागत है और बिहार विसेस में आज क्रेडोज की तरफ से आपको बिहार का भोगोलिक परिचय और बिहार की भोगोलिक संद्रचना से संबंदी वीडियो मिलने वाली है आज के इस अपने सेशन में हम देखने वाले हैं कि किस प्रकार से बिहार की भौगोलिक संद्चना बिहार को विसेश बनाती है बिहार राज्य की सिमाएं किस देश से लगती है या किस राज्य से लगती है बिहार में कौन सी नदिया है जो बिहार का मैदान तयार करती हैं, बिहार की कौन सी नदिया है जो बिहार को बाढ़ गरस्त बनाती हैं, बिहार की कौन सी नदिया है जो बिहार के जनता के लिए, बिहार के अर्थ बेवस्था के लिए, बिहार के प्राइड के लिए आवश्यक हैं, तो चलिए, श्टार्ट करते हैं, बिहार की भोगोलिक संदचना की तरफ बढ़ते हैं, जैसा कि आप जानते हैं, 17 Ortie BPSC के लिए 2024 का यह बिहार राज विसेश चल रहा है हमारी तरफ से, आज बिहार की भोगोलिक संदचना के बारे में जब देखते हैं, तो सबसे पहले हम इसमें क्या देखेंगे, कि बिहार के जो सीमावर्ती जिले हैं, वे किस देश से या किस राज्य से लग रहे हैं, एक एक करके सारे जीलों के बारे में हम यहाँ पर देखने वाले हैं, तो सबसे पहले देखते हैं, उपरी छेतर की तरफ, यानि कि बिहार की सीमा कौन से डिस्टिक ऐसे हैं, जो अंतरराष्टी सीमा बना रहे हैं, तो सबसे पहला सीमा जो हम पश्चिम से उरभ की तरफ बढ़ेंगे, सबसे जो पहला आपका जिला पढ़ता है, वो पश्चिमी चमपारण है, यह भी नेपाल के साथ सीमा साझा करता है नेपाल के साथ फुल मिला के अगर हम उत्तर की तरफ बात करें तो उत्तर की तरफ साथ जिले ऐसे हैं जो नेपाल के साथ सीमा साजा करते हैं उसका क्रम क्या है आप पश्चिम से पूरब की तरफ बढ़ते क्रम में उसके बाद पूरब से पश्चिम की तरफ बढ़ते क्र हमारे साथ आप रिपीट करेंगे आपको वड़े असानी के साथ याद हो जाएगा तो सबसे पहले पश्चिम से पूरब की तरफ बढ़ रहे हैं तो सबसे जो पश्चिमी जिला है जो देखा जाए सबसे बड़ा जिला है जो पश्चिम की तरफ से पहला पड़ेगा वह आप आपका पस्चिमी चमपारण है, ठीक है, सबसे पस्चिमी नहीं है, मतलब पस्चिम के क्रम में पस्चिमी जो जिला है, वह क्या पड़ा है, पस्चिम चमपारण, उसके बाद जिला कौन सा रहा है आपका, पूरवी चमपारण, उसके बाद कौन सा रहा है, सीता मढीर, उसके उसके बाद सुपॉल, उसके बाद अरया, उसके बाद किसन गंज, ये साथ जिले ऐसे हैं, जो नेपाल के साथ सीमा बनाते हैं, अब पूरब से पश्चिम की तरब देख लें, तो यहाँ पर जो सबसे पूर्वी जिला है, सबसे पूर्वी जिला कौंसा है यहाँ पर, सबसे पूरवी जिला है और यहां सबसे पूरवी जिला भी है बिहार का अब नेपाल से लगने वाले जिलों का पूरव से पश्चिम की और क्रम देखते हैं सबसे पूरवी जिला कौन हो गया? किसन गंज हो गया, उसके बाद अरडिया हो गया उसके बाद सुपाउल हो गया, उसके बाद मधवनी हो गया उसके बाद सीता मड़ी हो गया, उसके बाद पूरवी चमपारण हो गया और उसके बाद पस्चमी चमपारण हो गया और जो पस्चमी चमपारण है इसके साथ जो बिसेश चीज है क्या है? सबसे उत्तरी जिला है पस्चमी चमपारण साथ ही साथ छेत्रफल की द्रिष्टी स सबसे बड़ा जिला छेत्रफल की द्रिष्टि से सबसे बड़ा और सबसे उत्तरी ये दो उपमाएं इसे मिली हैं दो उपाधियां इसको प्राप्त हुई हैं दो विशेस्ताय इसके साथ लगती हैं अब पूरव की तरफ ही देखते चलते हैं तो पूरव की तरफ अगर कौन से आपका किसंगंज, किसंगंज क्या है, नेपाल और ध्यान रखेगा, किसंगंज नेपाल और पश्चिम बंगाल से सीमा बनाता है, किसंगंज, उसके बाद पुर्णिया भी बंगाल सीमा बनाता है, और कटिहार भी सीमा बनाता है, किसे पश्चिम बंगाल से, ठीक है, पश्चिम बंगाल ठीक है पश्चिम बंगाल से ये तीन जिले सीमा बनाते हैं अब नमबर आता है दक्षिन की तरफ जो बिहार के जिले हैं ये किसके साथ सीमा साध्या करते हैं यानि कि दक्षिन की तरफ कौन-कौन से जिले हैं जो भारत के किसी अन्य राज्य से लगते हैं तो आपको ये पता होगा कि 15 नवंबर 2000 को जारखंड बिहार से अलग हुआ था जिसमें बिहार की 45.85 प्रतिसत जो भूभाग था वो काट करके एक नए राज्य का स्रिजन हुआ था जिसे कहा गया जारखंड ठीक है जिसे क्या बोला गया जारखंड कहा गया ठीक है के साथ कौन कौन से राज्यों के सीमा बन रही है उसे देखते हैं तो कटिहार कटिहार भी जारखंड के साथ सीमा बनाता है कटिहार कटिहार पस्चिन बंगाल और जारखंड दोनों के साथ सीमा साजह करता है ध्यान रखेगा जो कटिहार है कटिहार ये आपका जारखंड क के साथ भी सीमा बना रहा है और वेस्ट बंगाल के साथ भी सीमा साजहा कर रहा है कटिहार ये भी देखते चलिया जैसे हमने देखा था किसंगंज नेपाल के साथ भी सीमा साजहा कर रहा है और पश्चिम बंगाल के साथ भी सीमा साजहा कर रहा था इधर उत्तर पदेश में भी देख लिया जागा, कौन सा नेपाल से कर रहा है, कौन उत्तरपदे से कर रहा है, ये दो चीजें ऐसी हैं, जो एक्जाम में आ सकता है, सामान ने पूछे न पूछे, लेकिन ये पूछ लेगा कि कौन सा जिला किसी दो राज्य से संपर्क में है, चीक है, या सबसे ज़्य जादा राज्यों के संपर्क में है, ऐसा भी, उसके बाद कटिहार आया, कटिहार के बाद भागलपुर आता है, उसके बाद बाका आता है, उसके बाद जमुई आएगा, उसके बाद नवादा आएगा, उसके बाद गया आएगा, उसके बाद औरंगाबाद आएगा, और उस के बाद रोहतास ये आठ जिले ऐसे हैं जो जारखंड के साथ सीमा साज़ा करते हैं कौन कौन से जिले आठ जिले और आठ जिले में कौन सा फिर से हम उल्टे क्रम में एक बार देख लेते हैं ठीक है रोहतास औरंगाबाद गया नवादा जमुई वाका भागलपुर कटिहार कटिहार, भागलपूर, बाका, जमुई, नवादा, गया, और अंगाबाद, रोहतास ये सारे के सारे जार Unterstützung के साथ सीमा साजा कर रहे हैं आठ जिले ऐसे हैं जो जार cooldown के साथ सीमा साजा कर रहे हैं अब इसी में थोड़ा सा विशेस एक जिले के साथ है गया अगर गया की बात किया जाए तो गया के साथ विशेस क्या है? सबसे दक्षडी जिला है इसके साथ एक और विशेस ता गया के साथ लगती है रो क्या है? सबसे गर्म सबसे ठंधा ठीक है? गया सबसे गर्म जिला भी है और गया सबसे ठंधा जिला भी है बिहार का ये ध्यान रखेगा पठारी च्छित्र है और इसलिए सबसे गर्म भी है और सबसे ठंधा भी है और एक चीज़ सबसे कम वर्षा वाला भी जिला ठीक है? सबसे कम वर्षा वाला जिला भी क्या है गया है ठीक है गया तो ये बिहार के जो जारखंड सीमा से लग रहे हैं जिले उनके बारे में कुछ information हो गई अब चलिए बढ़ते हैं अपने पश्चिम की तरफ यानि कि उत्तर प्रदेश से कौन कौन सी सीमा लग रही है ठीक है तो उत्तर प्रदेश से सीमा जो जो जिले लगा रहे हैं उनके बारे में देख लेते हैं आपके सामने हैं यहाँ देख सकते हैं आप नीचे से आप बढ़ते करम में देखेंगे, ठीक है, तो सबसे जो धक्ष, यहां आपको पढ़ा है कैमूर, ठीक है, कैमूर जो है, कैमूर जो है, वो यूपी के साथ लगता हुआ जिला है, आप एक कमेंट करके बताइए, क्या रोहतास भी लग रहा है, कमेंट करके आप बताइए, क्या र इसके मुताबिक यहाँ पे आगर आप देखें तो रोहतास जो है एक ऐसा जिला है जो जारखंड और उत्तर प्रदेश दोनों से सीमा साध्या कर रहा है कौँसा रोहतास रोहतास जहारखंड के साथ भी लग रहा है और रोहतास उत्तर प्रदेश के साथ भी सीमा साजहा कर रहा है यहां पर अगर आप ध्यान दें तो रोहतास के साथ साथ कैमूर उत्तर प्रदेश से सीमा बना रहा है बकसर, भोजपुर, सारण, सीवान, गोपाल गंज और पश्चिमी चमपारण ठीक है, कुल विला के आठ जिले बिहार के ऐसे हैं आठ जिले ऐसे हैं जो उत्तर प्रदेश के साथ सीमा साजा कर रहे हैं ठीक है, आठ जिले उत्तर प्रदेश के साथ सीमा साजा कर रहे हैं और इन आठ जिलों में कैमूर जिला जो है ये सबसे पस्चिमी जिला माना जाता है सबसे पस्चिमी जिला जो है पिहार का वो कैमूर माना जाता है, आपको ध्यान देना है सबसे उत्तरी जिला, सबसे दक्षणी जिला, सबसे पस्चिमी जिला, सबसे पूर्वी जिला, सबसे ज़्यादा वर्षा कहा होती, सबसे छोटा जिला, सबसे बड़ा जिला, ठीक है, तो सबसे बड़ा का पता चल गया, पश्चमी चमपारण है, सबसे बड़ा जिला, और अगर पूछे सबसे छोटा तो सिवहर, सिवहर ऐसा है, सबसे छोटा जिला, ठ तीता मढ़ी से घीरा हुआ यहां जिला है ठीक है तो यहां पर हमने देखा कि कौन कौन से ऐसे सीमा वर्ती राज्य हैं जो इसके साथ सीमा बना रहे हैं बिहार के साथ तो यह एक सामाने भोगोलिक परिचय हुआ अगर इसको हम चाहें तो आप लोग एक सौर्ट नोर्स बना यहां तो मैंने बता दिया इसके अलामा पॉइंट करकर के चीजों को यहां भी लिखते जा रहे हैं आपका है तो उसको भी नोट डाउं कर सकते हैं सबसे पहले हम क्या देखेंगे नेपाल की सीमा से सनलगन जिले हमने मैप में दिखा दिया अब यहां लिखके दिखा दे रहा है ठीक है नेपाल से सनलग्ण जिले नेपाल से सनलग्ण जिले कौँ कौँ से पस्चमी चमपारण पूर्वी चमपारण सीतामढी मधुबनी सुपाल अरडिया सीतामढी सुपाल अरडिया सीतामढी सुपाल अरडिया और किसन गंजे और किसन गंजे देखे एक चीत ध्यान रखेगा कि मैंने आपको इससे पहले ये बता रखा है कि सबसे पूर्वी कौँ सा है सबसे पस्चमी कौँ सा है सबसे उतरी कौँ सा है सबसे दक्षणी कौन सा है इसलिए इसको लिखने के दोरान हम उस चीज पर फोकस नहीं करेंगे आप लोग खुद से ये चीजे नोट करते चले जाएं तो कुल साथ ऐसे जिले हैं जो नेपाल के साथ सीमा बनाते हैं अब अगला क्या देखते हैं जैसे कौन से ऐसे जिले हैं जो उत्तर प्रदेश के साथ सीमा साजा करते हैं उत्तर प्रदेश से सनलगन जिले उत्तर प्रदेश से सनलगन जिले उत्तर प्रदेश से कौन कौन से जिले सनलगन है उसके बार हम देखें, तो उत्तर पर नीचे से देखें, दक्षिर से देखते वे चलिए, तो सबसे पहले क्या आएगा, रोहतास, ठीक है, रोहतास, और रोहतास ऐसा है, जो जारखंड से भी बना रहा है, और उत्तर प्रदेश से भी सीमा साजा कर रहा है, उसके बाद कैमू कैमूर हो गया, उसके बाद वक्सर, और बक्सर के बाद भोजपुर आरा, ठीक है, भोजपुर यहीं पर आरा है, जो गाना भी बना था, आप लोग जानते भी होंगे, सुने भी होंगे, ठीक है, भोजपुर सारन, सीवान और गोपाल गंज, उसके बाद एक अंतिम जिला आ रहा है जो नेपाल के साथ भी सीमा साध्या कर रहा है और वह क्या है पश्चिमी चमपारण यह क्या है यह पश्चिमी चमपारण जो है पश्चिमी चंपारण सबसे उत्तरी जिला है सबसे उत्तरी और सबसे बड़ा जिला ध्यान रखेगा सबसे उत्तरी और सबसे बड़ा जिला पश्चिमी चंपारण है और इस क्रम में रोहतास एक ऐसा जिला है जो जारखंड और उत्तरपदेश दोनों के साथ सीमा साजहा कर रहा है अब चलिए एक और राज्य के बारे में देखते हैं पश्चिम बंगाल तो बंगाल से सनलगन जिले बंगाल से सनलगन जिले एक प्रशन आपका तय होता है कि यहां से आना होता है इसलिए इसके बारे में बिल्कुल निश्चिन परहिएगा कि याद तो करना ही करना है किसी भी तरह से अब पूरप की तरफ थोड़ा सा इमेजिन करिए वे मैंने बताया था एक मैप जरूर हाँ से बनाईएगा आप लोग हाँ से मैप बनाने पर चीज़ें बहुत आसानिक साथ याद हो जाएगी तो कौन सा? सबसे ध्यान के सबसे पूर्वी जिला, कौन सा? किसन गंज, ठीक है? किसन गंज सबसे पूर्वी जिला है, नेपाल और पस्चिम बंगाल दोनों के साथ सीमा साजा कर रहा है, सातिसा सरवाधिक वर्षा बिहार में किसन गंज में ही होती है, उसके लामा पुर्ण पॉर्णिया भी लग रहा है ठीक हैं बंगाल के साथ हुर्णिया के साथ गत हार यह तीनों जिले जो है ये पश्चिम बंगाल के साथ सीमा साजा कर रहे हैं, उसके बाद आईए चलते हैं, जारखंड के दब, देखते हैं, जारखंड किसे लगने वाले सीमा, ठीक है, जारखंड, जारखंड से सनलगन जिले, जारखंड से कौन-कौन से जिले सनलगन है, अगर आपको याद होगा, मैं मैप में बताया था, सबसे पहले नीचे आईए कौँ सा, जो जिला आपका उत्तर प्रदेश से भी लग रहा है, ठीक, तो उसको लिजे रोहतास, ठीक है, रोहतास, ठीक है, रोहतास, इसी क्रम में बढ़ेंगे, तो ठीक रहेगा, वो इसे कोई क्रम की आवशक्ता नहीं, कैसे भी करके आपको याद रहना चाहिए, पता होना चाहिए, जब यहाँ प्रशना आए, तो हम आसानी के साथ उसको हल कर लें, ठीक है, रोहतास के बाद, और अंगा बाद, गया, नवादा, ठीक है, यह बढ़ते क्रम में, मतलब, पश्चिम से पूरप की तरफ, ठीक है, गया हो गया, उसके बाद, नवादा हो गया, उसके बाद, जमुई, बाका, जमुई, बाका, हागलपुर, जमुई, भाका, भागलपुर, और उसके बाद, एक और जिला लगता है, कटिहार, ठीक है, कटिहार, ठीक है, सबसे ज़्यादा, यानि कि उत्तर प्रदेश और जह जार्खंड से सबसे ज्यादा जिले लग रहे हैं दो प्रदेश से उत्तर प्रदेश से भी आठ लग रहे हैं और जार्खंड से भी आठ लग रहे हैं यहां देखिए उत्तर प्रदेश से रोहतास कैमूर बक्सर भोजपूर सारण सीवान गोपालगन पशिमचंपारण ठीक ह उसके बाद जारखंड देकी रोहतास, और अंगाबाद, गया, नवादा, जमुई, बाका, भागलपुर और कटिहार ये आठ जिले हैं जो जारखंड के साथ सीमा साजा कर रहे हैं अब एक प्रश्ण कभी कभार आपकी परिक्षा में और पूछा जाता है और वो क्या होता है कि पटना से लगे हुए जिले, ठीक है, पटना से कौन-कौन, राधधानी है पटना, तो पटना से लगे हुए जिले कौन-कौन से हैं, ये भी पूछा जाता है यहां मैं आपको एक बार लिख के बताऊंगा, उसके बाद मैप के माध्यम से भी दिखाऊंगा, कौन से जिले, पटना के साथ लग रहे हैं तो अगर आप देखें, तो अरवल जो जहानाबाद को काट कर ही बनाया गया है, तो आपको इस तरह याद होना चाहिए, अरवल और जहानाबाद, ये दोनों लग रहे हैं, ठीक है, अरवल और जहानाबाद, 2001 में इसे बनाया गया, अरवल को जहानाबाद से ही काट कर, उस सराय भी पटना के साथ लग रहा है लखी सराय बेगु सराय फुल विला के नौ जिले लग रहे हैं ठीक है, नौ जिले लग रहे हैं पटना के साथ अरवल, जहानाबाद, नालंदा लखी सराय, बेगु सराय समस्तिपूर बैसाली समस्तिपूर वैशाली भी लगता है उसके अलामा वैशाली हो गए आपका सारण और भोजपुर ठीक है सारण और एक अंतिम आता है भोजपुर ठीक है अंतिम है भोजपुर यह 9 ऐसे डिस्टिक्स हैं 9 ऐसे जिले हैं जो राजधानी पटना के साथ राज राजधानी पटना से सनलगन है कभी कभी आपसे यहां से भी प्रशन पूछा जाता है अब थोड़ा सा बढ़ते हैं रेपीड फायर जैसे जो क्वेशन होते पूछे जाते हैं कभी कर सबसे चोटा जिला सबसे बड़ा जिला सबसे उत्तरी जिला सबसे दक्षडी जिला बताया तो हूँ अब यहां पर मैं किवल बोलता हुआ चला जाँगा मैं लिखूंगा नहीं इसलिए आप लोग इस शीच को चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं अगर नोट डाउन करेंगे तो बहतर हो उसके दो फायद होगे तो आपको याद हो जाएगा अब देखिए यहां पर अगर दे लग रहा है और अरवल भी लग रहा है ठीक है तो यह सारे जिले यहां पर आपको दिखाई दे रहे हैं जो कि लगे हुए हैं क्या बोलते हैं आपका पटना के साथ ठीक है चले आप थोड़ा सा rapid fire टाइप चीजों को देख लेते हैं यहां पर कि जो rapid fire टाइप questions होते हैं कै कैसे वो आपसे पूछ है मैं बोलता चला जाओंगा आप नोट करी यहां लिखनी का आउशकता नहीं है चेत्रफल की द्रिष्टी से सबसे बड़ा जिला एक दो पॉइंट लिख दे रहे हैं चेत्रफल की द्रिष्टी से चेत्रफल की द्रिष्टी से सबसे बड़ा जिला सबसे बड़ा जिला कौँसा है पश्चिम चमपारण पश्चिम चमपारण चेत्रफल की द्रिष्टी से सबसे बड़ा जिला है अब यहीं दूसरा प्रश्ण बन जाएगा सबसे छोटा जिला ठीक है सबसे छोटा जिला कि सबसे छोटा जिला कौन से हो जाएगा शीवहर सबसे छोटा जिला हो जाएगा इसके लामा सबसे उत्तरी जिला सबसे उत्तरी जिला अभी हमने देखा पस्चिम चंपारण सबसे उत्तरी जिला हो जाएगा सबसे दक्षणी जिला गया सबसे धक्षणी जिला है सबसे ठंडा सबसे गर्म और सबसे कम बारिस जहां होती है कौनसा आपका है जिला? वो आपका गया है, गया में सबसे कम, सबसे ज़्यादा और सबसे ज़्यादा गर्म भी है, सबसे ज़्यादा थंडा भी है, सबसे पस्चमी जिला कौनसा हो जाएगा? अब यह हमने देखा कैमूर, कैमूर सबसे पस्चमी जिला हो जाएगा, सबसे पूर्वी जिला कौनसा हो जाएगा? सबसे पूर्वी जिला किसन गंज, किसन गंज सबसे पूर्वी जिला है, और सबसे ज़्यादा जो बारिस होती है, वह किसन गंज में ही होती है, अब बात कर राज के मानसून के संबंध में, तो राज की जो मानसून है, जलवायू है, वो कैसी है, ठीक है, अभी डीटेल में आगे पढ़ाएंगे लेकिन कुछ-कुछ चीज़ें यहां देख लें, जलवायू कैसी है राज की, तो मानसूनी प्रकार की, ठीक है, जलवायू कैसी है, मान मिली मीटर वरसा होती है कितनी 1205 मिली मीटर बरसा होती है यहाँपर ठीक Jeśli ए और इसमें भी सरवाधिक वरसा ओती है किसंगंज जिले में होती है यह सबसे जादा वर्षा वाल और निउंतं वर्षा वाले जिले में घया पहले नंबर पर है लेकिन इसके अलावा भी तीन जिले हैं वो कौन से है कैमूर सबसे कम वर्षा वाले जिले सबसे अधिक बता दिया सबसे कम का ध्यान दिए सबसे कम वर्षा वाले जिले कौन से गया ठीक है गया पहले नंबर पर ध्यान रखिएगा गया कैमूर, रोहतास और औरंगावाद ये सबस्ते कम वर्षा वाले चार जिले हैं गया, कैमूर, रोहतास और औरंगावाद सबसे गर्मत जिला कौँसा है? गया है समुद्र तल से बिहार की अगर देखें तो आवसत उचाई कितनी है? कभी-कभी आपसे ये प्रस्ण भी पूछा जाता है समुद्र तल से बिहार की अवसत उचाई ठीक है, समुद्र तल से क्योंकि समुद्र तल से ही हर जगह की उचाई मापी कोई बता सकता है क्यों? समुद्र तल से अवसत उचाई अवसत उचाई समुद्रतल से अवसत उचाई कितनी है समुद्रतल से ही क्यों? क्योंकि अगर आप किसी अन्य को मानक मानेंगे तो उसकी उचाई में हो सकता है कहीं-कहीं अंतर देखने को मिले लेकिन ऐसा माना जाता है कि सागरतल की उचाई पूरे बिस्स में एक समान रहती है तो चिन्नई के सागरतल को मानक मानते हुए हमारे भारत की कहीं भी अगर उचाई मापी जाती है तो वहीं से ये उचाई मापी जाती है और बिहार की अगर समुद्रतल से उचाई माने तो 173 फिट ठीक है कितना है? 173 फिट जो है बिहार की आवसत उचाई मानी जाती है और इसको अगर मीटर में मेजरमेंट करेंगे तो लगभग 53 मीटर ठीक है लगभग 53 मीटर आवसत उचाई है बिहार राज्य की ठीक है यह आवसत उचाई है अब देखते हैं जनसंख्या की द्रिष्ट से देश में स्थान, यानि कि बिहार का जनसंख्या की द्रिष्ट में क्या स्थान है, तो आप सबको हो सकता है कुछ लोग को पता है, जनसंख्या की द्रिष्ट से बिहार का स्थान, जनसंख्या द्रिष्ट से बिहार, किस स्थान पहें बिहार? बिहार तीसरे स्थान पे है, तो अब प्रश्न उठता है कि पहले दूसरे पे कौन कब जा करके बैठा है, तो जानके खुसी होगी आपको, कि एक तो आपका पडोसी राज्य है, और पडोसी राज्य में कौन सा है? उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश सबसे जादा जनसंख्या लेकर बैठा है, यह पड़क हासिल हुआ है, और दूसरे नंबर पे सरवाधिक जनसंख्या किसके पास है? तो वो है वालिबुड नगरी महाराष्ट, महाराष्ट को दूसरे नंबर पे सरवाधिक जनसंख्या वाला राज्य माना जाता है, अब बिहार क अगर 6 तरफल की बात करें, मैं पहले बता चुका हूँ, पहले वाली वीडियो में 94,163 वर्ग किलो मीटर, ठीक है, इसको हम पहले बता चुके हैं, इसलिए कोई भी यहाँ पर repeat नहीं करेंगे, समय का भाव है, आपके पास भी बहुत ज़्यादा समय नहीं है, इसलिए प्रय रखे चलिएगा, जो भारत का समय माना गया है, 852 डिग्री माना गया है, और जो बिहार में अगर आएंगे, तो कल हमने देखा था, कितने से कितने डिग्री दिसांतर बिहार की स्थिती है, ठीक है, बिहार में दून घाटी, उत्तर पस्चिम में स्थित है, जो पस्चिम पस्चिमी चंपारण में दून घाटी, उत्तर पस्चिमी हिस्से में दून घाटी आती है, जो शिवालिक स्रेडी, जो हिमालय की सबसे दक्षंतम स्रेडी है, शिवालिक स्रेडी उसका ये हिस्सा माना जाता है, साती सात, रोहतास एक मात्र जिला है, इसके सात, मैं पहले ह बताते हुए चला हुई इसलिए कि अगर कोई तथ ऐसा आता है तो आप ध्यान रखेगा जैसे कुछ ऐसा आता है आपसे प्रशन पूछा गया कि कौन सा ऐसा जिला है बिहार का जो जारखंड और उत्तर प्रदेस दोनों से सीमा साजा करता है उसके लावा एक आता है सुमेस्वर स्रेडी ठीक है सुमेस्वर स्रेडी का सिर्स भाग जो है कहीं कहीं आपको सुमेस्वर मिलेगा कहीं कहीं सुमेस्वर मिलेगा परशान नहीं होना है ठीक है एक ही चीज है सुमेस्वर स्रेडी बिहार और नेपाल के बीच में सीमा निर्धारन करती है बिहार और नेपाल के बीच प्राकृतिक सीमा का निर्धारन करती है प्राकृतिक सीमा का निर्धारण करती है, सुमिस्वर स्ट्रेडिक बिहार राज्य की सीमा भारत के तीन राज्यों से मिलती है आपका पश्चिम बंगाल हो गया, उतरप्रदेश हो गया और जारखंड हो गया और एक देश नेपाल से भी मिलती है बिहार जनसंख्या की दिश से तीसरे अस्थान पे है, छेतरफल की दिश से बारहवे अस्थान पे है, भारत के छेतरफल में बिहार की स्थेती देखें, 2.8, 6.3 चेतरफल कवर करता है बिहार, राम नगर दून, बिहार में ही एक प्राकृतिक शेतराता है, राम नगर दून, हम map के माध्यम से आपको बताना चाहेंगे, देखते हैं अगर उस तरह का प्राकृतिक map अगर कोई होगा, चलिए, इसी को देख लेए, यहां, अगर यहां आप देखें, इस के माध्यम से अगर आप देखें, इस map में, तो जो पस्चमी चंपारण आपको दिख रहा है, पस् जो यह हिस्दा आपका पड़ता है, यह हिस्दा झो है, यही आपका सुमेस्वर स्रेडी है, और इसके नीचे वाला जो यह हिस्दा है, आप इस वाला नीचे वाला जो यह हिस्सा होता है, इसके नीचे वाले इस हिस्से को इसे राम नगर दून कहा जाता है, ठीक है, इस हिस्से को राम नगर दून, राम नगर दून, पस्चमी चंपारण ही ऐसा है, जो जादा तर परवती हिस्सा वहां देखने को मिलता है, इसमें राम नगर दून वगेरे देखने को मिलता है राम नगर दून की लंबाई जो है बिहार में लंबाई चोड़ाई दोनों पूछा जाता है तो अगर राम नगर दून की हम लंबाई की बात करें तो इसकी लंबाई 32 किलो मीटर है कितना 35 किलो मीटर लंबाई है 32 km लंबाई है आशा करता हूँ यह आपको दिख रहा होगा उसमें बोल भी रहा हूँ अगर कोई ऐसा इशू है चलिए वाइट से ही लिख देता हूँ ठीक है राम नगर दून की लंबाई कितनी है 32 km 32 km लंबाई है इसकी जबकि यह 6-8 km चोड़ाई है 8 km इसकी चोड़ाई है यह प्राक्रितिक छेतर के बारे में थोड़ी सी जानकारी रखनी पड़ेगी जैसे दक्षडी हिस्से में जब आते हैं तो पठारी छेतर देखने को मिलता है और बीच में आते हैं तो मैदानी छेतर मिलता है उपर जाईए तो परवती छेतर मिलता है तो यह बिहार की विविदता है भागोलिक विविदता यहां देखने को मिलेगी आपको चलें अगले अब क्या देख लेते हैं जैसे हमने देख लिया जेतरफल के दिर से, राज्य की जनसंख्या के दिर से एक और चीज़ आता है, बिहार के दक्षिड गंगा मैदान में कुछ ऐसी प्रापर्टीज पाई जाती है भागोलिक जो अन्य राज्यों से अलग करती है बिहार को तो दक्षिड गंगा मैदान में अवस्थिज जो पहाडियां है, ठीक है यानि कि पठारी ये जो हिस्सा है, कुछ हिस्सा बिंधन चत्र का आता है और कुछ दक्षिड गंगा का जो मैदान है, जैसे अगर आप बिहार के मैप को ध्यान से देखेंगे जैसे मालेजे के बिहार का मैप हो गया, ठीक है, मैं रफली बना रहा हूँ, बहुत जरूरी ने कि सही बने ठीक है, इस तरह से, तो ये जो दक्षिड गंगा जी इसको दो भागम बाटती है, ये दक्षिड हिस्सा है जो दक्षिड का हिस्सा है यहाँ पर, इसको अगर आप देखेंगे, तो ये जो चीज आ रहा है, आपका देख रहे हैं, यहाँ पर ये कुछ तो बिंधन का छेतर आता है, ये बिंधन का टच, बाकी जो होता है, ये दक्षिड गंगा के मैदान का छेतर है, ये जो धारवाड कालीन क्वाटजाइट चटानों से निर्मित है ये क्या है धारवाड कालीन क्वाटजाइट चटान से निर्मित है आप से प्रशन पूछा जा सकता है कि बिहार के किस छेत्र में धारवाड कालीन क्वाटजाइट चटाने पाई जाती है ये प्रशन आप से पूछ जा सकता है तो इसके लिए आप यहाँ पर तैयार रहिएगा ठीक है चले अब कुछ और प्राक्रितिक संदचना के बारे में अगर बात करते हैं तो बिहार को मैं एक यहाँ पे देखें मैं पहले से ड्रॉ है ठीक है मैं यहाँ पे ड्रॉ है इसी के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं अगर आप प्राक्रितिक संरचना के बारे में बात करें तो बिहार के बिहार को तीन भौगोली की छित्रों में बाटा जाता है ठीक है? प्राक्रितिक संरचना के आधार पर इसे तीन भागों में बाटा जाता है परवतिय भाग, ठीक है, यह पहला रहा, दूसरा क्या आता है, दूसरा जो इसका भोगुलिक छेत्र, यहाँ बताया हूँ न, यहाँ पे इस छेत्र में, यहाँ पे शिवाली का छेत्र पाए जाता है, अभी और बताऊंगा, अभी इतना समस्की चेत्र, उसके लामा, मध्य इसरा जो आता है, दक्षिड के पठारी भाग, ठीक है, क्या आता है, दक्षिड के पठारी भाग, ठीक है, यह तीन प्रकार के भोगुलिक छेत्र में, हम इसे बाट सकते हैं, बिहार को, ठीक है, अभी यहाँ पर नदियों को मैं आपको दिखाऊंगा, किस तरह से नदियो उने इसे बाटा है, नदी के छेतर पर भी बाट के देखेंगे, सबसे पहले देखते हैं, शिवालिक वाले अगर हिस्से को आप देखें, तो सोमेस्वर स्रेडी, हमने अभी भी देखा है, इस छेतर में सोमेस्वर स्रेडी, सोमेस्वर स्रेडी पाई जाती है, एक सिवालिक स स्रेडी का ही हिस्सा है, सोमेस्वर सेडी, ठीक है, ये परवती हिस्सा है, इसमें तीन प्रमुख दर्रे हैं, दर्रे क्या होते हैं, जैसे जो परवत होता है, तो जब कोई परवत इस तरह से continue रहे, ठीक है, तो नदियां क्या करते हैं, उसे काट देती हैं, नदियां उसे काटा हुआ हिस्सा होता है तो वो काफी लाखों सालों से कट रहा है तो काफी चोड़ा छेत्र बन जाता है तो उसके द्वारा यात्री व्यापारी तमाम प्रकार के लोगों का आवा गमन होता है तो यहां पर जो सोमेस्वर स्रेडी है इसको तीन जगह से काट दिया गया है नदियों के दोरा, तो सोमेस्वर स्रेडी में जो दर्रे बनते हैं, तीन प्रकार के दर्रे यहाँ पर देखने को आपको मिलेंगे, सोमेस्वर स्रेडी में तीन दर्रे आपको देखने को मिलते हैं, जिसमें सोमेस्वर भिखना थोरी और मरवट, कौन सा, सोमेस्वर भिखना हो रही है और एक मरवट ठीक है और एक अंतिम मरवट तो ये तीन ऐसे दर्रे हैं जो सुमिस्वर सेडी को तीन जगह से काट दिये है इन तीन दर्रों से नेपाल और बिहार के बीच में सदियों से आवागमन हो रहा है इसके माध्यम से ब्यापार भी होता है और लोगों का आवागमन भी सामान रूप से संचालित होता है इसकी जो सर्वस्तों में स्वर्ट्रेडी की सर्वच चोटी है ठीक है तो कभी-कभी ये भी पूछा जाता है आपसे प्रशन पर ठीक है तो जो सर्वच चोटी है इसकी उचाई पूछ ली जाती है सर्वच चोटी 874 मीटर उची है कितनी सर्वच चोटी 874 मीटर उची है ये भी आपसे सवाल पूछा जाते है उसके बाद आपका आता है उसके नीचे दून घाटी ठीक है जश्ट यहाँ पर यह दून घाटी आता है ठीक है ज्यानकिक आप चम्पारण की हम बात करें पस्वी चम्पारण की ठीक है यह आपका हो गया दून घाटी हो गया यहां पर दून घाटी हरहा नदी घाटी के नयम से भी जानी जाती है इसे हरहा नदी घाटी भी कहा जाता है हरहा नदी घाटी भी कहा जाता है अब क्यूं कहा जाता है इसे क्योंकि यहाँ पर एक प्रकार की हरहा नाम की एक नदी है इसलिए हरहा नदी घाटी भी कहा जाता है और यहाँ सोमिस्वर और राम नगर दून के मध्धे स्थित है तो इसका तात परे हुआ कि इसके दक्षिण में यहाँ पर आपको राम नगर दून देखने को मिलेगा, यह जो है, यह राम नगर दून है, ठीक है, अभी इससे पहले राम नगर दून के बारे में हमने पढ़ा था, ठीक है, यहाँ हरहा नदी के दक्षिण में इस्थित है, और इसकी अधिक्तम उचाई जो है राम नगर दून की ये भी ध्यान रखेगा, ये राम नगर दून जो है, इसकी अधिक्तम उचाई आपसे पूछा जाता है, दो सो चालिस मीटर, दो सो चालिस मीटर, ये जो है राम नगर दून की उचाई है, राम नगर दून, राम नगर दून की उचाई कितनी है, 240 मीटर है, तो यह एक तीन जो भगोलिक छित्रों में हमने इसे विभाजित किया था, पहला सिवालिक का परवतिय छित्र के विसे में क्या क्या प्रपटीज है, क्या महत्वपूर्ण है, वो चीजे हमने यहाँ पर देख लिया, अब दे दुस्तरे पेज में देखेंगे, क्योंकि इस पेज में यहीं कम्प्रीट हो गया है, यह पूरा, चीजे हैं, वो वो, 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 परवत्ती वाला च्छेतर हो गया, अब मैदानी वाले च्छेतर में तुछ देख लेते हैं, चुकि यहाँ भी मैप की बहुत आउशकता पढ़ती है, जब भी आप भोगोली च्छेतर के बारे में पढ़ें, या भोगोल के बारे में पढ़ें, तो मैप जरूर वहां लेकर बैठें, मैप से बहुत ज़्यादा आपको मदत मिलने वाली है, अब जब मध्य बिहार के मैदानी भाग के बारे में बात करते हैं, तो बिहार को दो मैदानों में बाढ़ती हैं, बिहार में गंगा जी बिलकुल वीचों 20 से गुजरती हैं, ठीक है, यह गंगा जी हो गई, ठीक है गंगा और बिहार को ये दो भागों में बाटती है एक तो हो गया आपका उत्तरी मैदान ये चित्र उत्तरी मैदान का हिस्सा हो गया और ये आपका दक्षडी मैदान हो गया ठीक है दक्षडी मैदान हो गया ठीक है उत्तरी और दक्षुनी दो भाग में बाट देती हैं तो सबसे पहले हम उत्तरी मैदान के बारे में पढ़ लेते हैं कि उत्तरी मैदान में कौन-कौन सी नदियां है और वे नदियां दोवाब का निर्मार करती हैं दोवाब क्या होता है दो नदियों के बीच के इस्त कौन से जो है नदियां, उतरी बिहार की प्रमुख नदियां हैं, तो सबसे पहले हम नदि देखें घागरा के बारे में, ये सारी गंगा की सहायक नदियां आके ultimate गंगा में मिल जाती हैं, तो अगर इस शित्र के बारे में हम बात करें, तो आप देखेंगे घागरा नदी है पहले, तो पहली जो एक नदी आती है, सबसे पश्चिमी, पश्चिम से देखते हुए, हम पूरब की तरफ पढ़ेंगे, तो जो सबसे पश्चिमी है, उसमें कौन सी है? घागरा है, ठीक ह सबसे कौन सी है? घागरा नदी है, ठीक है? घागरा है, सबसे पश्चिमी है, और यह उत्तर प्रदेश से होते हुए, बिहार में प्रवेस करती है, और कुछ दूर तक यह बिहार और उत्तर प्रदेश की सीमा भी बनाती है, ठीक है? उसके पाद अगली जो नदी आती है, वो है आपकी गंडक, यह भी कुछ दूर तक सीमा बनाती है, विहार की और उत्तर प्रदेश की सीमा बनाती है, और अंत में आकर यह भी गंगा में मिल जाती है उसके बाद एक नदी है जो नेपाल से निकलती हुई आती है और वह भी आकर गंगा में मिल जाती है नेपाल से निकलकर आती हुई गंगा मिल जाती है इसको क्या यह तो हो गई गंडक ठीक है यह हो गई गंडक और यह हो गई आपकी कोसी, ठीक है, ये आपकी कौसी हो गई, ये कोसी हो गई, उसके अलावा एक सबसे जो पूर्वी नदी है बिहार की, वह कौसी है, वो यहाँ पे आप देख सकते हैं, इस तरह से ये कौसी नदी हो गई, ये महानन्दा हो गई, ठीक है, कौसी नदी हो गई है, महानन्द सबसे पूरवी नदी, ठीक है, किसन गंज में ये प्रवेस करती है, बिहार में, अब उत्तर की ये तीन प्रमुख नदियां, आप देख रहे हैं, चार प्रमुख नदियां, अब इनके दोआब के बारे में देख लेते हैं, तो जो घागरा और गंडक के बीच का छेत्र है, इसको बोला जाता है, घागरा गंडक के बीच का जो छेत्र है, इसको घागरा गंडक दोआब, ठीक है, घागरा गंडक दोआब, ठीक है, उसके अलामा ये कोसी और गंडक के बीच की है, तो इसे गंडक और कोसी दोआब बोला जाएगा, ठीक है, और यह महानन्दा और कोशी के बीच का है तो कोशी और महानन्दा दुवाब ठीक है यह प्रमुख नदियां हैं जो सबसे इनकी खास बात्या है कि यह नदियां पूरे साल इन नदियों का जो सोर्स है इन नदियों का सोर्स ग्लेसियर्स होती हैं और इसकी वज़से ये सदा वाहिनी नदियां होती हैं कैसी नदियां होती हैं सदा नीरा या सदा वाहिनी नदियां ये होती हैं और यही नदियां बिहार में खासकर उत्तरी बिहार में बाढ का कारण बनती हैं उत्तरी बिहार में बागमती हो गई, ये नदिया भी महत्तोपोड है, ठीक है, बूढी गंडक और बागमती, ये दो अन्य नदिया भी हैं, जो इन्हीं की सहयक नदियों में आती हैं, और इस वज़सी ये बाढ़ प्रभावित छित्र रहता है, जो उत्तरी बिहार है, उत्तरी बिहार बाढ़ प्रभावित छित्र रहता है, अभी भी आप लोग न्यूज में सुन रहे होंगे, कि काफी बाढ़ आया हुआ है, उत्तरी बिहार में गंडक के कई फाटक खोल दिये गए हैं, नेपाल के द्वारा, ठीक है, तो ये दो आप के बारे में हमने देखा, जिसे आप लोग अच से छित्र मौझूद हैं, तो सबसे पहली बात देखें, जो मध्य प्रदेश के अमर कंटक से एक नदी निकलती है, जिसे सोन नदी कहा जाता है, वह नदी भी बिहार में प्रवेस करती है दक्षिन से, और यहां आपके गंगा नदी में वो मिल जाती है, ठीक है, तो इसे क् गंगा और सोन का दोवाब कहा जाता है, ठीक है, उसके अलावा यह मगद का छेतर है आपका, यह बीच का यह मगद का छेतर होता है, और इसके बाद एक और नदी यहां पर आके मिलती है, आप लोगों को हो सकता है, पता हो, निरंजना, ठीक है, निरंजना नदी है, और यह मोहना मिलते हैं उसके बाद ये फालगू हो जाती है ठीक है उसके बाद ये फालगू मोल रूप से ये निरंजना नदी है ठीक है मोल रूप से ये निरंजना नदी है तो यहाँ पर चुकी जो दक्षिर बिहार की नदियां है ये दो मुख्य नदियां है बस जो दक्षिर की समय ही इनको जल मिल पाता है अदरवाई ये नदिया जो है या तो सूखी रहती ही या बहुत कम जल रहता है और अगर इस छेत्र की बात करें ये जो बिहार का इस छेत्र की बात करें तो यह कैसा है ये दक्षडी पठार है दक्षड का पठारिये छेत्र है दक्षड का पठार ये छित्र है यहाँ पर, ठीक है, तो ये दक्षिड की नदियों के संदर्व में भी हमने कुछ जानकारियां ले ली, ठीक है, गंगा सोंदो आप, मगद का मैदान और अंग का मैदान, ये जो यहाँ छित्र ये देख रहे हैं, ये छित्र अंग का मैदान कहा जाता है, ये अं लोग उलिखीन में है और उत्तर में देखेंगे तो भी उचाईपस्सामानत जो इनका ढाल है दक्षणी बिहार का ढाल है वा दक्षण से उत्तर की तरफ है इसलिए जो छंगा कर सरे रही है और आपचे करatarई जमुई हो गया, यहां पर सामानेता बाण की इस्तिती नहीं देखी जाती है, ठीक है, अब चलिए देखते हैं, दक्षिन के पठार के संदर में कुछ बात हैं, दक्षिन का पठार भी समझाई चुका हूँ, लेकिन थोड़ा सा आपको समझाने के लिए एक बार और एक मैप होगा, चले, चुकि दक्षिन का ही समझाना है, तो इसे मिटा देते हैं, चेक है, क्या कर दिया, चले, दक्षिन का पठारी भाग, अब बचा, दक्षिन के पठारी भाग के अगर बात करें, ये हिस्सना आता है, ये दक्षिन का पठारी भाग है, दक्षिन का पठारी भाग हो गया, नीस एक प्रकार की चटान है, सिस्ट ग्रेनाइट चटानों की यहां बहुलता पाई जाहें, किसकी, यहां पर, नीस, सिस्ट और ग्रेनाइट प्रकार चटानों की बहुलता, क्योंकि यह पठारी छित्र का हिस्सा है, और जो पठार होता है, वह सामानेत या, जो लावा होता है, उससे निर्वित भाग होता है, तो कालांतर कई हजार साल, करोरो साल बीत जाने के बाद, इन चटानों का स्वरूप अब नीस, सिस्ट ग्रेनाइट प्रकारखा हो चुका है, इसमें जो मुख्य पहाडियां है, कभी-कभी इसमें पहाडियों के बारे पुछा है, तो गया, मंदर, बराबर, बराबर की पह पहाडियों के बारे में आपने सुना होगा, जिसमें असोक और उनके पुत्र दसरत के द्वारा गुफाएं काटके बहुत धर्म को दान में दी गई थी, तो यहाँ पर अगर देखा जाए, जो चित्र के बारे हम बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर गया, मंदर, बराबर, ठी इसको जो है, गंगेस्वरी, माफ करें, गंगेस्वरी और राजगीरे, यह पहाडियां पाई जाती हैं, चीक है, यह पहाडियां यहाँ पर पाई जाती हैं, इस छेत्र में, यह मुख्यरूप से इस छेत्र की पहाडियां हैं, यह छोटा नागपुर का पथार जो है, और क कैमूर का पठार है उसी का भाग है ठीक है छोटा नागपूर का पठार और कैमूर का एक भाग के रूप में यह उत्तरी विस्तार है उत्तरी पूर्वी विस्तार है छोटा नागपूर के पठार का और कैमूर के पठार का इस भाग की जो उचाई है सामाने तर एक सव पचास तक है, ठीक है, 150 से लेकर 300 मीटर तक है, ये जो पठारी भाग है इसके उचाई की हम बात कर रहे हैं, सोन नदी जो है इस पठार की एक प्रमुख नदी है, कैमूर के पठार को छोटा नागपुर के पठार से ये अलग करती है, ये ध्यान रखेगा ये प्रशन आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है, ये प्रशन आपसे पूछा जा सकता है, चलिए, अब उत्तरी भिहार को यहाँ साफ कर देते हैं, यही लिखना पड़ेगा ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, सोन नदी सोन नदी जो है वो कैमूर के पठार को छोटा नाखपुर के पठार से अलग करती है यह एक विभाजक का काम करती है छोटा नाखपुर पठार के उत्तरी सिमान्त छेत्र में यानि कि छोटा नाखपुर के पठार का जो उत्तरी हिस्ता है उसके सिमान्त छेत्र में आर्कियन यहां उत्तरी लिखने, ने तो आप लोग कंपुजिया जाओगे, ठीक है, आर्कियन, नीस और ग्रेनाइट, ग्रेनाइट प्रकार की चटाने पाई जाती है, इतने प्रकार की चटाने इसमें पाई जाती है, तो आप से पूछा जा सकता है, किस प्रकार की चटाने यहां पाई जाती है, छोटा नागपुर पठार के उत्तरी सिमान्त छित्र में, जबकि कैमूर पठार में अगर बात करें तो बलुवा पत्थर भी दिमान है, ठीक है, कैमूर पठार में, बलुवा पत्थर, ठीक है, तो छोटा नाकूर के पठार में क्या पाया जाता है, और कैमूर के पठार में क्या पाया जाता है, ये दोनों चीजें यहां पर हमने आशा करता हूँ, यहां तक चीज़ें आपकी समझ में आई होंगी, अब थोड़ा सा नदियां हमने समझा, दोवाब हमने समझा, उससे प्रभावित छित्रों के बारे में समझा, उन नदियों के प्रकित के बारे में, लेकिन एक चीज़ वहां हमने छोड़ दिया, जो अभी समझाँ जरूरी है कि विभिन प्रकार की नदियां और उनका उद्गम अस्थल ये भी आप से परिक्षा में सामानेतया पूछा जाता है तो चलिए उनी को एक एक करके यहां समझ लेंगे सबसे पहले उत्तरी बिहार की कुछ नदियों को देख लेंगे उसके बाद एक एक करके दक्षणी बिहार की नदियों को भी देखेंगे तो यहां पर आपको पता है कि गंगा जी दो भागों में बाट रही है बिहार को बिहार के लगभग बीचो बीच से गुजरती है गंगा जी लगभग बीचो बीच से गुजरती है फोड़ा पे नवर मोटा कर देते हैं इसको लगबग दो भागों में बिहार को बांट रही है अब सबसे पहले जो देखेंगे हम सबसे पहले देखेंगे घाघरा जिसे यूपी में सर्यू नदी के नाम से भी जाना जाता है किसको घाघरा को और घाघरा उत्तर प्रदेस और बिहार की कुछ हद तक सीमा भी बनाती है ठीक है कुछ हद तक वो सीमा भी बनाती है तो हम इस तरह से लेंगे इस नदी को इस तरह से करते करते यहां आके यह मिल लही कहां पे मिल लही है सबसे पहले इसका उद्गम देखें तो नांग्या नेपाल में ठीक है नांग्या नेपाल उद्गम है ठीक है उद्गम है उत्तर प्रदेश में इसे सर्यू कहा जाता है ठीक है अयोध्या नगरी इसी सर्यू नदी के किनारे है लेकिन जब बिहार में पहुंचते है तो इसे घाघरा नदी कहा जाता है ठीक है इसे घाघरा बोला जाता है उद्गम असल कहां पे है नांग्या नेपाल में और यह छपरा के निकट बिहार में यहां छपरा है ठीक है छपरा छपरा के निकट बिहार में इसका गंगा के साथ संगम हो जाता है ठीक है तो ध्यान रखेगा उध्गम कहांपे है और संगम कहांपे है ये दोनों चीजें आपके लिए जरूरे दोनों को तयार रखिए उसके बाद जो अगली महत्पुण नदी आती है वह कौंसी है वह गंडक है, ठीक है, अगली महत्तपुन नदी, गंडक, गंडक नदी है, गंडक का उद्गम अस्थल क्या है, यह भी पुनह नेपाल में, ठीक है, नेपाल इसका उद्गम अस्थल है, गंडक का, यह सारी ग्लेसियर्स की नदियां है, उद्गम अस्थल नेपाल है, और संगम क पहलेजा घाट, ठीक है, सोनपुर, सोनपुर, पहलेजा घाट, इसका संगम हो जाता है गंगा के साथ और गंगा की सहायक नदी के रूप में आगे बढ़ती है, अगली नदी आती है आपकी बूढ़ी गंड़क, ठीक है, ये गंड़क हो गई, उसके बाद आती है बूढ़ी गंडक, जो होती वो नदी है, बूड़ी गंडक आपकी ये भी जाके आगे गंगा नदी में ही मिलती है, चलिए इसको इसी तरह से, थोड़ा सा जगे कम पड़ जाएगी यहां पर, चलिए देखते हैं, मैनिस करते हैं किसी तरह से, आप मानके चलिए, ये क्या हो गई, ये बूढ़ी गंडक हो गई, इसका उद्गम अस्थल क्या है, इसका उद्गम जो अस्थल है, वह सोमिस्वर पहाडी चौतरबा, चौतर चौतर्बा नामक स्थान सुमिस्वर पहाडी सुमिस्वर पहाडी चौतर्बा नामक स्थान पर इसका उद्गम होता है इसका उद्गम चौतर्बा नामक स्थान सुमिस्वर पहाडी और यह खगडिया जिला के पास गंगा नदी में मिल जाती है कहाँ पर खगडिया खगडिया में गंगा नदी से इसका संगम हो जाता है एक और नदी नेपाल से ही निकलती है जिसे बागमती कहते है एक और नदी नेपाल से निकलती है जिसका नाम है बागमती यह नेपाल से ही निकलती है इसका उद्गम स्थल है और यह गंगा से संगम कहां पेकटी है बदला घाट कोशी नदी से पहले यह बदला घाट वहां से संगम हो जाता किसमें बागमती की यह सहायक नदी बन जाती है अगला है कमला नदी बहुत महत्तपुन नदी नहीं है लेकिन ठीक है अब है इसका कलर चेंज कर देते हैं क्योंकि यहाँ पर न बहुत ज़्यादा भ हाँ ठीक है अगली नदी कौँ से आती है आपकी कमला ठीक है अगली नदी है हमारी कमला यह नेपाल के महाभारत स्रेडी महाभारत परवत स्रेडी नेपाल यहां से यह निकलती है ठीक है कमला नदी और यह बदला घाट कोसी नदी ठीक है कोसी नदी का जो बदला घाट महां यह पुना वहां पे मिल जाती है जाके ठीक है और यह कोसी की सहायक नदी है चलें इसको थोड़ा सा यह कोसी की सायग में दीती कमला और उसके बाद आपका जो अगली नदी आती है कोसी वह गोसाई नाथ नामक स्थान नेपाल से ठीक है कोसी नदी आती है अगला अगली नदी है कोसी ठीक है गोसाई नाथ उद्गमस्थल ठीक है नेपाल ही है गोसाई नाथ और यह जाकर कुरसेला, कुरसेला में गंगा नदी से मिल जाती है, कहां पर कुरसेला, कुरसेला में गंगा नदी से ये मिल जाती है, उसके बाद आपका आता है महानन्दा, जो सबसे अंतिम नदी आती है, महानन्दा नदी आती है, जो बिहार के साथ, बिहार में भी बहती है थोड़ी कुछ दूर तक सीमा भी बनाती है, इसका जो उद्गम अस्थल है, यह कुर्शियांग दार्जिलिंग है, ठीक है, कुर्शियांग दार्जिलिंग में इसका उद्गम है, कहां पर है, कुर्शियांग दार्जिलिंग, पुर्शियोंग दार्जिलिंग पश्चिम मंगाल में ही इसका उद्गम है और यह बंगाल की खाड़ी में बंगलादेश में गोदा गिरी, गंगा नदी की ही साहक नदी है पश्चिम बंगलादेश में गोदा गिरी एक स्थान है ठीक है बंगला देश में गोदा गिरिये का स्थान है वहाँ यह जाकर गंगा से मिलती है डिरेक्ली यहाँ गंगा में नहीं मिलती संगम है इसका तो यह यहाँ पर हमने उत्तरी बिहार की सारी नदियां देख लिया उत्तरी बिहार की महत्तपुर्ण नदियां यह उत्तरी बिहार की सारी महत्तपुर्ण नदियां है कहां इनका उत्तगम हुआ और कहां इनका संगम हुआ यह प्रशन आप से पूछा जाता है यहाँ से आपके एकाक प्रशन आने की पूरी संभावना बनती है अब अगला जो महत्वण आता है वो आते हैं दक्षिर बिहार की महत्वण नदियां ठीक है तो चलिए यहीं पर दक्षिर बिहार की भी कुछ महत्वण नदियों के बारे में देख लेते हैं दक्षिर विहार की महत्पुर्ण नदी पहली जो नदी आती है, सबसे पश्चिमी नदी है, वो सोन नदी है, ठीक है, कौन सी है, सबसे पश्चिमी महत्पुर्ण नदी है आपकी सोन नदी, ठीक है, सोन नदी, एक सबसे महत्पुर्ण नदी आती है, यह कहां से आती है, सोन अमर कंटक की पहाड़ी मध्य प्रदेश के अनुपूर्जिला है मध्य प्रदेश के अनुपूर्जिले से इसका उदगम होता है और पटना के मनेरगाओं में ठीक है पटना के मनेरगाओं पटना आकर यह गंगा नदी में संगम इसका हो जाता है उसके बाद एक महत्वण और नदी आती है जो पुनपुन है पुनपुन नदी है एक पुनपुन नदी यह भी एक महत्वण नदी है और यह चोटा नागपुर के पठार जारखंड के पलामुजिला जारखंड पलामुजिला जारखंड पलामुजिला जारखंड पलामुजिला जारखंड चोटा नागपुर के पठार का परही इस्तित है वहां से इसका उद्गम होता है और यह पटना के फतुहा के निकट ठी पटना के फतुहा के निकट संगम, फतुहा के निकट इसका गंगा में संगम हो जाता है, उसके बाद एक फाल्गु नदी है, अगली फाल्गु नदी यह भी छोटा नागपुर के पठार और पलामु से ही निकलती है, फाल्गु नदी भी और यह पुनपुन नदी में मिल जाती है, यह पुनपुन नदी की ही एक सहायक नदी बन जाती है, कौन सी, फाल्गु, मैंने अभी थोड़ी दिर पहले ही बताया था, फाल्गु, यह भी छोटा नागपुर के पठार के पलामु जिले से मिलती है, और य बंदा हो चुका है ठीक है चले एक और मैप इस्तेमाल करते हैं देखे यह सोन नदी थी यहां से जो है दूसरी एक नदी आई थी यह पुन-पुन हो गई अब हमने देखा यह पालगू हो गई यह सोन हो गई आपकी यह पालगू, उनपुन सोन और एक नदी आऔर आती है क्यूल या भी दख्चिड विहार की नदी है या भी पठारी नदी है और गिरीडी है जो जारखंड में अस्थान है गिरीडी है जारखंड में गिरीडी है नामकस्थान से या नदी निकलती है या भी पठारी नदी है तीसरी पठारी नदी दक्छडी बिहार में है या सूरजगढा लख़्ी सराय में सूरजगढा लख़्ी सराय में गंगा नदी के साथ इसका संगम हो जाता है और एक अन्य भी नदी है बस जानने के लिए जान लीज़े आवश्यक अजय सबसे बिहार की कहा जाए तो सबसे पूर्वी दक्छडी नदी अजय नदी है ये महत्तपुन नदियां है जिनके बारे में हमने यहाँ पर बात किया आज यहीं क्लास रोकेंगे कल की क्लास में हम आगे की चीज़ें के बारे में चर्चा करेंगे जो आगे हमें और चीज़ें बहुत सारी पढ़नी है जो बिहार विसेस में शामिल है आपके जैसे हम आगे बिहार की नदियों इसी के बारे में थोड़ा सा देखेंगे जैसे पुराना नाम क्या था इस न साथ बिहार में नदी घाटी परयोजनाओं के बारे में देखेंगे कौन-कौन सी नदी घाटी परयोजनाओं शामिल है अग्ली क्लास नहीं सी सारा धन्यवार और शुब कारणा है